ज/लता चिराग...खिलता कमल, संकट में Nitish-Tejashwi, 4 June के बाद आखिर क्या होने वाला है Bihar में? नमस्कार, मैं श्वेता और आप देख रहे हैं News4Nation. June को ऐतिहासिक दिन होने वाला है जिसे आम जनता ने अपने प्रतिनिधि के तौर पे चुना है और उस दिन उसका जो है वो खुलासा हो जाएगा। 4 June को 2024 लोकसभा चुनाव के रिजल्ट आने वाले हैं। एक तरफ जहां 4 June पूरे हिंदुस्तान के लिए बेहद ही खास है, तो वहीं दूसरी ओर Bihar की राजनीति में 4 June के बाद बड़ा खेला होने वाला है। दरअसल आपको बताते चलें कि सूत्रों के हवाले से खबर निकलकर सामने आ रही है कि 4 June के बाद Bihar की राजनीति में बड़े उलटफेर जो है वो देखे जा सकते हैं। इन बातों में कितनी सच्चाई है ये तो 4 June के बाद ही पता चलेगा, लेकिन एक तरफ जहां आपको बता दें कि एग्जिट पोल के अनुमान अगर एग्जैक्ट में बदलते हैं तो Bihar की राजनीति एक बार फिर से उबाल आने की आशंका से इनकार नहीं किया जा सकता, खासकर तब जब बीजेपी अपनी सभी सीटें निकाले, सहयोगी दल लूजर बन जाए। ऐसे में कई संभावनाएं दिखती हैं कि एग्जिट पोल के अनुमान बताते ही Bihar में एनडीए की 5 से 6 सीटों का नुकसान हो सकता है। ऐसा हुआ तो राजनीतिक बवंडर उठने की प्रबल आशंकाएं दिखती है। क्या क्या असर पड़ेगा इस पे हम आपको आज बताने वाले हैं। लोकसभा चुनाव के परिणाम की घोषणा के बाद एनडीए में शामिल कई नेताओं की असली औकात का भी पता चल जाएगा। Bihar में नीतीश कुमार की जनता पर पकड़ कमजोर होने का अंदेशा जो है वो लोग जता रहे हैं। चिराग पासवान जिस क्षमता का बीजेपी अनुमान लगा रही थी, क्या सच में वे उस पर ताकतवर होते हुए नजर आ रहे हैं? ये सारी चीजों का जो है वो पर्दा 4 June को हट जाएगा। इंडिया ब्लॉक की बात करें तो आरजेडी नेता Tejashwi Yadav की सभाओं में जुटने वाली भीड़ का भी राज फाश हो जाएगा। भीड़ वोट के बदले तब्दील हुई है नहीं या फिर सिर्फ दिखाने के लिए है, इसका भी फैसला 4 June को देखने को मिल जाएगा। नीतीश कुमार की पार्टी जदयू की 2020 के विधानसभा चुनाव में जो हालात हुए थे, जिस तरह से वो इधर से उधर होते रहते हैं, उनसे जनता माफ कर दिया है या नाराजगी बरकरार है, इसका भी फैसला कहीं ना कहीं 4 June को देखने को मिल जाएगा। की सत्ता में वापसी होगी जिसकी ज्यादा संभावना जताई जा रही है। जदयू में बड़ी टूट से इनकार की जा रही है। बहुत तक संभव है कि जदयू के लोग भाजपा के साथ जाना पसंद करेंगे। इसका कुछ लाभ आरजेडी भी उठा सकता है, लेकिन इसके लिए आरजेडी के परफॉर्मेंस पिछले मुकाबले इस बार सुधार जरूरी है। 2019 के संसदीय चुनाव में आरजेडी एक भी सीट नहीं जीत पाई थी। वैसे चुनावी आकलन जो है वो आरजेडी की स्थिति में सुधार के संकेत देते हुए नजर आ रहे हैं। भाजपा के प्रदेश अध्यक्ष सम्राट चौधरी के भविष्य को लेकर भी लोकसभा चुनाव के नतीजे जो है वो तय करने वाले हैं।
सम्राट को आवश्यकता से अधिक तरजीह देकर कुशवाहा कार्ड खेलना भाजपा के लिए अगर फायदेमंद नहीं होता है तो सबसे पहले उनकी अध्यक्षी जा सकती है, उनके साथ कोई बड़ा खेला भी हो सकता है, ये कोई आश्चर्य की बात नहीं होगी। भाजपा ने नीतीश के बाद चिराग पासवान को ही गठबंधन में सबसे अधिक तरजीह दी है। उनके लिए पशुपति पारस को भाजपा ने दरकिनार किया है। अगर पांच सीटें नहीं निकाल पाएंगे चिराग तो देखना होगा कि बीजेपी उसके बाद क्या कुछ करती है। एक तरफ जहां Bihar में एनडीए लगातार चुनाव प्रचार की है, Bihar में 40 के 40 सीटों के दावे किए जा रहे थे, ये दावे कितने सच होंगे इसका फैसला तो 4 June को पता चलेगा। June के बाद आपको बता दें कि Bihar में जो सियासत के जो समीकरण है वो बेहद ही बदल जाएंगे। फिलहाल के लिए इस अपडेट में इतना ही।